आज के हमारी वीडियो में आप सभी का बमद मोम स्वागत है। बच्चों कल आपने एल्फाबेक्स के 26 लेटर्स के बारे में और उनकी आवाज के बारे में जाना। यह रीखिये। यह सारे 26 लेटर्स के लिएकर लिक्षे हुएंगे। और तुकि आवाज के बारे में। इसमें सब्सक्राइबेक्स के एक जिसकी आवाज के है। एक जिसकी आवाज के है। A, I, जिसकी आवाज कोती है, E, O, जिसकी आवाज कोती है, O, और U, जिसकी आवाज कोती है, A, और इन पांचों के अलावा, जितने 21 लेकर्स और पच्छते हैं, पें सारे पंसों नेश्ट हैं. बच्छों देखिये, ये पांच, A, E, I, O, और U, ये पांचों, इंगिस लेटर्स में इनका बहुत ही महनुन स्थान में, क्योंकि ए को जोड़ करके हम नए वर्स बताना सीखते हूं, इसकी आवास होती है, A, इसकी आवास होती है, A, इसकी आवास होती है, E, इसकी आवास होती है, O, और इसकी आवाज होती है, और ये पांचों वावेज हैं और इन पांचों वावेज से अगे हम कुछ वर्स बनाना सिखेंगे, जिसको आपरों पढ़ना ही साथ साथ सिखोगे. तो पहले हम A से, A को ये कंसमेंट से जोड़ करके देखते हैं, जैसे ये है B, और ये A, है ना? तो यहां देखे, B की आवाज क्या होती है, B की आवाज होती है, ब, और A की आवाज होती है, A, तो ये हो जाता है, B, A, B, अग्रा कस्वरें कुद लेते हैं, C, C की आवाज होती है, कर, और इसके साथ A, इसकी आवाज होती है, A, तो C, A, को हम पढ़नेंगे, कै, अब देखे, ये है D, और ये है A, A, B की आवाज होती है, द, और A की आवाज होती है, A, तो इसको हम पढ़नेंगे, D, D, और देखे, ये है F, और ये है A, F की आवाज होती है, पर, और A की आवाज होती है, A, F, तो F, A हम पढ़नेंगे, F, देखे, ये हो गए, A वाज को जोग करते हैं, हमने पंसुनेंगे, शर्ट बनाना सीखा, अब इसके बाल हम देखे है, E, वाज़ को पंसुनेंगे साथ जोग करके शर्ट बनाना, अब हम वाज़, E को पंसुनेंगे साथ जोग करके वर्स बनाना सीखेंगे, ये देखे, सबसे पहले हूं लेते हैं F F के साथ हम जोलते हैं E तो F की साउंड क्या होती है? For और E की साउंड होती है A तो इसको प्रिदा F E को हम पढ़ेंगे Fade F E Fade अब देखिए K जिसकी साउंड होती है For और E जिसकी साउंड होती है A K E दो रोप दिलागत के बन जाएगा K A J जिसकी आवाज होती है जब और E जिसकी आवाज होती है A A तो ये दो लोप मिला करते हो जाएगा A M E मे अब हम लेते हैं Consonant G जिसकी वाजी ऑर इसके साइब बाबर E P G की साउंड होती है B और E की साउंड होती है A G I ये बन लिया G बच्चों अब हम देखे हैं वाबल आई की सांप को कन्सुनिम सुर्णा गो आप नहीं होग H, H, कि अवास हो दिया ह, और दाई कि अवास इ, ह, इ, ही, अग्या फूने है, M, इसकि अवास है म, आई, इसकि अवास है इ, ये हो दो है मी, P, इसकि अवास है पर, I, इसकि अवास है E, तो दोनों को विला करते हो गया, P, अग्या फंसुने है, R, जिसकि अवास है रख, I, इसकि अवास है E, R, I, R, अग्या फंसुने है, S, जिसकि अवास है स, और I, इसकि अवास है E, स, E, दोनों को विला करते हो गया, C, बच्चों, अब हम वावेर, O, जिसकि साउंद होती है, हो, कुछ इसकि साउंद से साज़ो करके देखते हैं, एट, इसकि साउंद है, ह, O, इसकि साउंद है, O, एट, O, हो, हो, कुछ झेमंद है, M, इसकिसाउंद है, म, O, इसकिसाउंद है, O, म, O, वो, कुछ दोनो विला कर विल्ग करते है, म, एट, इसकि साउंद है, म, O, कुछ झेमंद है, П, P, O, कुछ अगला पंसर नेंग है आ जिसकी साउन है र, ओ जिसकी साउन है ओ र, ओ, दो मिलाके होगिया र, अगला पंसर नेंग है स, एस जिसकी साउन है स, ओ जिसकी साउन है ओ, स, ओ मिला के हो गया, सौ बच्चों अब हम देखेंगे बावेल यू जिसका साउंड होता है अ को पंसुनिक्स के साथ जोग करके फर्टना यहां पे मैंने सारे जो पंसुनिक्स में पे पहले जो यह थे वही सब यह है देखो यहां आप S की साउंड होती है हर, U की साउंड होती है अ, हर, अ तो यहां प्धिया हर, M, U, म, अ, बचिया म, P की साउंड है पर, U की साउंड है अ, मिला के हो गया, पर R की साउंड है र, U की साउंड है अ, मिला के हो गया, र S की साउंड है स, U की साउंड है अ, मिला के हो गया स अभी आपके देखिए ये जो वावेश हैं इनको कुछ इसके साथ में जोड़ करके हमने दो लेटर के जो वर्ड है उसको क्या पढ़ते हैं उसकी आवाज कैसी होती है ये अभी हमने सीखा अब मैं आपको यहां के कुछ टैक्टिस करने के लिए कुछ लेटर्स कुंगी उसको आपको अपने मन में बढ़िएगा या भी जोड़ से भी पढ़ सकते हैं बच्चों यह दिखिए मैंने आपके कुछ पंसोनेंट की इने L, M, P और R उसके साथ वाबेश को जोड़ करके इसकी साउंड क्या बनती है उसको आपको जानना है तो इसके लिए पहले मैं बोल जाती हूँ आपको इसकी प्रैक्रिस कीजिए आपने मन में L, E, ले, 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 ली, लो, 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 लु, लो, अन्हेमि उमी में E am I, me, en o mo, en u, mo IP e pe, P i pe, PI, pi, P i I-P, P-O-P, P-U-P, R-E-R, R-I-R, R-I-R, R-I-Z, R-O-R, और यह, R-U, R-O, बच्चों, यहाँ पे मैंने आखी प्रेप्टिस के लिए कुछ लेकर सीखे हुए हैं, जिसको देखकर के आप पढ़ने की प्रेप्टिस कीजिए, और कल, यानि कि हमारे अगले वीडियो में हम, तीन लेकर वाले जो वर्स हैं, उसको पढ़ना सीखेंगे, और अब तब अगर आपने हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आपनों पर लिजिए, और कमेंट पर लिएक के आप ज़रूर बताएए कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा रहा है, तब तब के लिए, बाइ-बाइ!